साथियों, हाल ही में आप सभी को दुनिया भर के अंदर हो रहे सभी प्रोटेस्ट्स के बारे में लगभग कुछ भर कुछ तो नॉलेज है। आपको याद होगा, मुश्किल से आज से दो तीन दिन पहले ही मैंने आप लोगों से कहा था कि आने वाले छः महीने में बहुत सारे देशों में सरकारें बदलेंगी। उसकी शुरुआत हो चुकी है। अब पता नहीं मेरे जवान पर सरस्वती बैठती है या मैं ढंग से न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, इन दोनों में पता नहीं कौन सी बात सच है। मैं ज़्यादा सटीक तो यही मानूंगा कि मैं अखबार अच्छे से समझता हूँ और पढ़ता हूँ, शायद ये हो सकता है। मैंने आपसे कहा था, क्या कहा था? मैंने आपसे कहा था कि देखिए श्रीलंका, देखिए इस समय ब्रिटेन, देखिए इस समय यूक्रेन, देखिए इस समय इटली, इन सभी देशों के अंदर, चाहे पाकिस्तान, सब में सत्ता परिवर्तन हो गया, प्रदर्शन हो रहे हैं, लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं। मैंने कहा चिंता मत करो, अभी तो ये नंबर बहुत बढ़ने वाला है। अगर याद आए तो कमेंट बॉक्स में लिख देना यस और नो कि हाँ सर कुछ ऐसा कहा तो था आपने, कुछ याद आ जाए तो बाई चांस। एक बालक को मेरी उम्र जानने में रुचि है। हाँ, यदि गवर्नमेंट हॉलीडे और छोटी मोटी वीकेंड हटा हुटो दो तो अभी मैं बालिग भी नहीं हुआ हूं, ठीक है। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूं जरा ध्यान से सुनिए। अगर आपको याद आ गया हो तो कमेंट बॉक्स में यस और नो बता देना कि हाँ सर कुछ आपने कहा तो था, याद है कहा था। और जब कहा था ना तो आज की न्यूज़ उसी के ऊपर है। क्या है न्यूज़? इराक में भी वही नज़ारे देखने को मिल गए हैं जो आपने कभी श्रीलंका में देखे थे। आप देखिए, हमारे एक तरफ एक भाई साहब जो हैं वो बिल्कुल टेबल पर लंबलेट हो रखे हैं। ये टेबल कुछ और नहीं है, ये इनके प्रधानमंत्री का कार्यालय है जहां पर भाई साहब आराम से आराम फरमा रहे हैं। देख करके आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि नज़ारे क्या चल रहे हैं। हंड्रेड ऑफ इराकी, यानी कि सैकड़ों की संख्या में इराकी प्रोटेस्टर्स ऐसे हैं जो पार्लियामेंट के अंदर घुस गए हैं। आइए कुछ नज़ारे दिखाते हैं। नज़ारे दिखाएं उससे पहले थोड़ा सा आपको इराक के बारे में बता देते हैं, कहाँ है, क्या है, सारी बातें बता देते हैं। देखिए, एक बार आप भी अपने पास रखा हुआ मैप निकाल लीजिए। मैं बोलता ही बोलता हूं कि मैप अपने पास रखिए, पता नहीं आप लोग रखते भी हैं या नहीं। हम्म इराक को देखिए, सऊदी अरब और ईरान आपको दिखाई पड़ जाएगा और इनके बीच में इराक। इराक बेचारा सैंडविच है, इसकी कहानी भी सिखाऊंगा मैं, लेकिन फिलहाल के लिए श्रीलंका जैसे हालात दिखाता हूं आपको मैं। ये तस्वीरें देख रहे हो आप, ये देख रहे हो एक आदमी जो एकदम मरमेड बन के <laughs> लेटा हुआ है, दिखाई पड़ रहा है। ये देखिए भाई साहब का पेट अलग जा रहा है, खुद एकदम अपने विष्णु भगवान का आसन लिए हुए पड़े हुए हैं, हैं। यहां पर देखिए आप, ये क्या नज़ारे हैं, कुछ दिख रहा है आपको? चलिए कुछ तस्वीरें और दिखाते हैं। ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें कहाँ की हैं? इराक के अंदर की हैं, मतलब संसद के अंदर की कार्यालय की फोटो है ये। और देखिए, ये देखिए भाई साहब, एक भाई साहब जो है वो कचरा पात्री उठाकर चल दिए हैं। देखिए तस्वीरें मैं इसलिए दिखा रहा हूं केवल कि आपको ये दृश्य देखा देखा सा लग रहा होगा, देखा देखा सा लग रहा है कि हाँ सर ये तो आपने ऐसी तस्वीरें हमको श्रीलंका की भी दिखाई थी। लोग गा और रहे हैं यहां पे। और देखिए भाई साहब, ये, ये तो मतलब एकदम ही इनको सबसे ज्यादा आराम प्राप्त हुआ है। ये प्रधानमंत्री कार्यालय में जाकर बिल्कुल वही श्रीलंका वाला हाल दिखा दिए हैं। मतलब लग रहा है इनके पास भी, ये देखिए प्रधानमंत्री कार्यालय के ऊपर, संसद के ऊपर लोग, मतलब इराक के सबसे सुरक्षित क्षेत्र के अंदर हालत है ये। ये देखिए आपको यहां पर तिरंगा और दिखाई दे रहा होगा। आप में से कुछ लोग हो सकता है कल की वायरल न्यूज में यह आ जाए कि इराक में लहराया गया इंडिया का झंडा तिरंगा। भाई साहब इनका भी झंडा तिरंगा ही है, तीन रंग से ही बना हुआ है, लेकिन इनके यहां पर चक्र नहीं है, कुछ और है, है ना। यहां पर देख सकते हैं दिखने में तीन रंग का ही है इनका भी, लेकिन कुछ लोग हो सकता है कि ये कह दें कि साहब इराक में भी तिरंगा ही लहराया गया। हो सकता है कई लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं। ये देखिए लोगों को आप बढ़िया से प्रदर्शन करते हुए जाते थे। चल क्या रहा है ये? सौ की सीधी बात, मैंने आपको केवल एक ही कहा था। मैंने क्या कहा था? समय खराब है, यहां से आगे आने वाले समय, ये तो शुरुआत है। इराक की न्यूज मेरे को तो नहीं पता थी, मैंने आपके सामने ही ड्रॉ की थी। मैंने कहा आने वाले समय में ऐसा जरूर होगा और ये आपके सामने हो चुका है। फिर सवाल बनता है सर वास्तविकता बताओ कि चल क्या रहा है, क्या हो रहा है? कुछ नहीं, जब भी देश में महंगाई बढ़ेगी, किसी भी देश में महंगाई बढ़ेगी, बेरोजगारी बढ़ेगी, तो जो वर्तमान सरकार है उसके खिलाफ गुस्सा फूटेगा। और गुस्सा फूटने के नाम पर सब लोग यही चाहेंगे सत्ता परिवर्तन कर दो। इनके यहां पर क्या हो रहा है मैं वो बता देता हूं। हर किसी के अंदर थोड़ा थोड़ा अंतर रहता है। जैसे गोटाबाया राजपक्षे को हटाने की बात थी, गोटाबाया राजपक्षे को गो गोटा गो करके नारे लगा के हटाया गया था। एग्जैक्टली इनके यहां पर वर्तमान में क्या हो रहा है, इराक के पीएम है मुस्तफा अल खादमी, इनको ईरान का समर्थक माना जाता है। किसका समर्थक माना जाता है? ईरान का, कि ये ईरान से समर्थन प्राप्त करते हैं। अब आप पूछेंगे एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ईरान का कहां से नाम आ गया यहाँ पे? अब चलते हैं थोड़ा बैकग्राउंड में। मैंने आपसे कहा था ना मैप देख लो एक बार अच्छे से, वो काम आएगा। साथियों आपको पता है ये जो इराक है ना, ये दुनिया के सभ्यता की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक सभ्यता है। अपन लोग पढ़ते हैं ना हिस्ट्री के अंदर मेसोपोटामिया की सभ्यता, वो यही तो थी। ये टिग्रिस और यूफ्रेटस नदी के बिल्कुल बीच में, मेसोपोटामिया, दो नदियों के बीच के क्षेत्र में, वो यही तो थी। आप देखें ये बगदाद जो बीचों बीच दिखाई पड़ रहा है, आज इंडिया में जो सबसे ज्यादा तेल आता है वो इराक से ही तो है। ये वही इराक है जहां कभी सद्दाम हुसैन हुआ करता था, लेकिन ये वही इराक है जो कभी आईसिस का गढ़ बना, Islamic State of Iraq and Syria.
समझ गए? ये वही इराक है जो एक तरफ सुन्नियों से और एक तरफ शियाओं से घिरा हुआ है। और चूंकि ये दोनों तरफ देखो, एक तरफ तो सुन्नियों का यानी मुस्लिमों के जो एक शाखा है सुन्नी, सुन्नी धर्म के धर्मावलंबी हैं, उनके मेजॉरिटी कंट्री या उनका leader nation that is Saudi Arab, और दूसरी तरफ जो शियाओं का प्रतिनिधित्व करने वाला देश है that is Iran. तो सऊदी अरब और ईरान दोनों ही इस्लाम के दो बड़े सेक्ट यानी कि दो अलग अलग मत, उनके बड़े लीडर हैं, उनके बीच में इराक है। इसके साथ बेचारे के साथ और कुछ नहीं होता, रस्साकसी वाला ही हाल होता है। रस्साकसी वाला हाल मतलब ईरान कहता है इराक को तू मेरी तरफ से खेल, और दूसरी तरफ सऊदी कहता है कि नहीं तू मेरी तरफ से खेल। मुसीबत क्या होती है, दोनों अपने अपनी तरफ से प्रमोट करते हैं। इसमें जो सऊदी अरब है उसके द्वारा जिनको प्रमोट किया जाता है वही लोग बड़े बनकर के आईसिस बन जाते हैं, Islamic State of Iraq and Syria. मतलब यहां पर ये लोग अपना ही देश अलग डिमांड कर लेते हैं, सुन्नी बहुमत वाला। अब आप पूछेंगे इराक में हाल क्या है? इराक के अंदर ये जो मैंने प्रधानमंत्री आपको दिखाए ना अभी, कहा गए ये ये खुद शिया हैं। अब ये शिया हैं, लेकिन मजे की बात ये है इनको हटाने के लिए जो आदमी आंदोलन कर रहा है उसका नाम है मुक्तदा अल सद्र। वो मुक्तदा अल सद्र भी शिया है और वो आरोप लगाता है कि तुम, यानी इनके ऊपर, कि तुम ईरान समर्थक हो और अमेरिका के कहने पर सारे काम करते हो। समझ से परे है आप लोगों के भी कि यार ईरान समर्थक कोई अमेरिका के कहने पर काम कैसे कर सकता है। देखो गल्फ की पॉलिटिक्स गल्फ वाले भी नहीं समझ पाते कि है क्या मामला। देखो मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करता हूं, फिर भी छोटा सा प्रयास है। देखो इराक के अंदर जो आईसिस बनाना, आईसिस वो शुरुआत में जब बना तब तो बहुत खुशी हुई यह सोचकर कि ये ईरान के खिलाफ काम करेगा। ईरान के खिलाफ क्यों? क्योंकि आईसिस सुन्नी डोमिनेटेड था। ऐसी स्थिति में वो शियाओं की खिलाफत करेगा। इराक में संकट उत्पन्न हो गया। अब क्या था, बाद में इराक के अंदर जब आईसिस का ज्यादा बोलाबाला हो गया तो अमेरिका को लगा ये तो मुझसे भी ऊपर निकल गए, क्योंकि ये बात मानते ही नहीं थे किसी की। तो फिर क्या हुआ, ऐसी स्थिति में अमेरिका ने आईसिस को न्यूट्रलाइज करने का प्रयास किया। आईसिस को न्यूट्रलाइज करने का प्रयास किया, that means कि भाई इनको कम किया जाए, खत्म किया जाए।
तो क्या करें, यहां पर ऐसी सरकार बिठाएं जो आईसिस विरोधी हो। आईसिस विरोधी सरकार कौन सी हो सकती है? जो शिया डोमिनेटेड हो। इसके चक्कर में किसको बिठाया गया? इसके चक्कर में बिठाया गया मुस्तफा अल कादमी को। हालांकि शिया जो है वो ईरान समर्थक होते हैं, तो ये ईरान समर्थक है। अमेरिका को असल में लड़ाई किससे है? ईरान से है, यानी अमेरिका को किससे नहीं है यार। तो यहां की पॉलिटिक्स समझने में केवल इतना समझ लो, सरकार हटाने के नाम पर प्रदर्शन हो रहा है, ज्यादा दिमाग मत लगाओ। मैं तो कंक्लूड केवल इतना ही करता हूं कि भाई ये सदर को दिक्कत क्या है। सदर को दिक्कत ये है, वो कहता है कि जब चुनाव हुए थे ना, तो चुनाव में सबसे ज्यादा सीटें मुझे मिली थी, लेकिन बहुमत नहीं मिला था, इसलिए मैं सरकार नहीं बना पाया। आज मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री गलत काम कर रहा है, इसलिए मैं इसको हटाना चाहता हूं। तीन सौ उनतीस विधानसभा की मतलब सीटों की इनकी पार्लियामेंट है, उसमें से तिहत्तर सीटें इस सदर की पार्टी को अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में मिली थी। उसी के दम पर इसने आज संसद में इस तरह के प्रोटेस्ट खड़े कर दिए हैं। खैर, मेरा मकसद आपको यहाँ की राजनीति पढ़ाना नहीं था, मैं तो केवल आपको यह बताने की कोशिश कर रहा था कि देख लो मेरी एक भविष्यवाणी और सही हो गई, मैंने जो कहा था वो हो गया, ठीक है ना। एक विद्यार्थी लिख रहे हैं ऋषिकेश बादे कि सर ऐसा जो है भारत में कब हो सकता है, है ना। देखिए बात ऐसी है जनाब, भारत में कब हो सकता है ये तभी कहा जा सकता है जब भारत की स्थितियां आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएं, और आउट ऑफ कंट्रोल होने के लिए सरकार में विश्वास लोगों का कम हो तभी ऐसा होता है। वर्तमान में मोदी जी के प्रति लोगों में विश्वास एकदम चरम पर है। ऐसी स्थिति में अपोजिशन चाह करके भी, महंगाई वाले मुद्दे उठा करके भी जनता की तरफ से अपना फेवर नहीं क्रिएट कर पा रहा है। बस जिस समय मोदी जी कमजोर पड़ने लगेंगे, भारत में भी ये नज़ारे आ जाएंगे। ये इसलिए कहा जाता है कि सत्ता के अंदर जो भी चैलेंजेस आते हैं वो लीडरशिप पर बहुत ज्यादा निर्भर करते हैं, और विशेष रूप से डेमोक्रेसी में लीडर जितना मजबूत होता है वो देश उतना ही स्टेबिलिटी से आगे चलता है, ठीक है। दिलकुश कुमावत मेरी तारीफ कर रहे हैं, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। चलिए मान लेते हैं, वैसे तो खैर आपका नाम लेने के लिए ये एक तरीका था, लेकिन ठीक है, फिर भी हम मान लिया आपकी बात। हाँ जी, एक विद्यार्थी लिख रहे हैं पाकिस्तान वाले रिएक्शन वीडियो बनाते हैं। हाँ, एक विद्यार्थी बार बार लिख रहा है, वो निकल जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान रिएक्शन वीडियो, हाँ कुछ वीडियोस पर है, है ना, कि मतलब पाकिस्तान के कुछ यूट्यूब चैनल मेरे वीडियोस के ऊपर भी रिएक्शन वीडियो बनाते हैं, और वो बहुत सारे यूट्यूबर्स के जो इंडिया में मतलब ठीक ठाक काम कर रहे हैं उनके ऊपर पाकिस्तान के जो लोग हैं वो रिएक्शन वीडियो बनाते हैं। हाँ हाँ, ये काफ़ी पुराना काम है उनका, पहले भी हो चुका है, कोई नई बात नहीं है, ठीक है ना। इवन मैं, मेरे को ऐसे वीडियो मिलते हैं तो मैं शेयर और करता हूँ ताकि उनका थोड़ा सा वो बढ़े, मतलब एक प्रकार से यूँ समझिए कि व्यू बढ़े, व्यू बेस बढ़े, उनको भी तो चाहिए ना, अल्टीमेटली व्यू चाहिए उनको भी, ठीक है ना। हाँ, निर्मला जी की तबीयत सही हो गई।
आगे बढ़े, चलिए आगे चलते हैं साथियों। अगली न्यूज़ एक बच्चा कह रहा है सर का सीधा संबंध है भगवान से, इसलिए उनको खबर पहले ही पता चल जाती है। चलो ऐसे कह लो, लेकिन अगर ढंग से आप भी न्यूज़ पढ़ोगे लिखोगे तो आपको भी सीधा संबंध लगने लग जाएगा भगवान से। यूपीएससी कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं। प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट एनालिसिस होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।